BEERU ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे शिक्षा जगत से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण खबरों पर। बिहार में नई शिक्षक भर्ती का जो अनाउंसमेंट है जल्द होने वाला है। रिक्त पदों का जो डाटा है लगातार मांगा जा रहा है। तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी पूरी तरीके से जोरों पर है। बात करेंगे बारह हजार चार सौ साठ प्राथमिक शिक्षक भर्ती में वेटिंग लिस्ट अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। पूरी तरीके से बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं जो पहली अपडेट लगी हुई है, सूबे के सभी जिलों से रिक्त पदों की प्राप्त की जा रही जानकारी। तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी शुरू। दरअसल मामला बिहार से जुड़ा है। आप जानते हैं कि बिहार में लगातार शिक्षक भर्तियां दो चरणों की कंप्लीट हो चुकी हैं और तीसरे चरण की जो शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी है वो शुरू कर दी गई है। पहले चरण में खाली रह गए थे बीस हजार पद, वो भी इसमें जोड़ दिए जाएंगे। तो आप देख सकते हैं बिहार पूरे भारत का एक ऐसा राज्य बन चुका है जो छह माह के अंदर लगातार कई लाख शिक्षक भर्तियां कर रहा है। यहां पर आप देख सकते हैं बीपीएससी से दूसरे चरण में चयनित शिक्षकों की काउंसलिंग जिलों में चल रही है। इसके साथ ही तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति को लेकर के भी जो तैयारी है शुरू कर दी गई है। इसके तहत जिलों से रिक्त पदों की जानकारी प्राप्त की जा रही है। वहीं मध्य विद्यालय के लिए शारीरिक शिक्षकों के पद को नियमित बनाने पर भी विचार विमर्श शुरू हो गया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के निर्देश पर विभाग के पदाधिकारियों ने इस संदर्भ में कार्रवाई शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार मध्य विद्यालयों में भी नियमित शारीरिक शिक्षकों को नियुक्त करने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। इसके बाद प्रस्ताव पर कैबिनेट से स्वीकृति ली जाएगी। कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद इन पदों पर नियमित नियुक्ति का रास्ता साफ हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं प्राथमिक स्तर के जो पहले पद बच गए हैं पहले चरण में बीस हजार वो भी ऐड किए जाएंगे। और आप जानते हैं कि परीक्षा 24 अगस्त को प्रस्तावित कर दी गई है। पूरी तरीके से बिहार में लगातार लाखों पदों पर फिर से एक बार भर्ती शिक्षक भर्ती आने की जो उम्मीद है वो बढ़ चुकी है। तो आप लोग अपनी तैयारी में ध्यान देते रहिए, क्योंकि बिहार एक ऐसा राज्य बन चुका है भारत का जो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से रोजगार के मुहिम में शिक्षा विभाग में सबसे आगे है। डियर बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट आप देख सकते हैं एस टी ई टी के लिए आवेदन की जो तिथि है वो सात तक बढ़ा दी गई है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने एस टी ई टी दो हजार चौबीस के आवेदन की जो अंतिम तिथि है बढ़ा दी है। अब एस टी ई टी यानी कि विशेष विद्यालय अध्यापक पात्रता परीक्षा के लिए सात जनवरी तक आवेदन होगा। पहले अंतिम तिथि दो जनवरी थी, लेकिन अब इसकी जो तारीख है वो एक बार बढ़ाई गई है। सात जनवरी तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। देख सकते हैं किस तरीके से एस टी ई टी का आयोजन भी लगातार बिहार में करवाया जा रहा है और शिक्षक भर्ती में पूरी तरीके से हर प्रदेश की जितने कैंडिडेट हैं सबको एलिजिबल ऑलरेडी किया ही गया है। आपने दो चरणों में देख, देख ही है। तो आप या तो वहां का एस टी ई टी क्वालिफाइड कर लीजिए बिहार का, या फिर आपको ctet क्वालिफाइड करना अनिवार्य होगा, तभी आप वहां की शिक्षक भर्तियों के लिए पूरी तरीके से एलिजिबल हो पाएंगे। डियर बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती से जुड़ी बड़ी अपडेट है। जैसा कि आप जानते हैं कि बारह हजार चार सौ साठ में आधे से ज्यादा जो पद थे वो होल्ड हो गए थे। माननीय कोर्ट की दहलीज पर यह मामला चला गया था और उसके बाद कोर्ट ने शून्य और इक्यावन जनपद को लेकर के पूरी तरीके से निर्णय दिया और उसके बाद भर्ती में काउंसलिंग इत्यादि सारा कुछ चला और एक जनवरी दो हजार को अभी हाल ही में नियुक्ति पत्र भी वितरित किए गए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो सीटें हैं वो रिक्त रह गई हैं। आपने आपको मैंने पहले भी बताया था कि हर जिले से विभिन्न जिलों से रिपोर्टें आई हैं जहां पर आधी से ज्यादा सीटें रिक्त रह गई हैं। इसको देखते हुए अब जो वेटिंग लिस्ट के अभ्यर्थी हैं उनको एक काउंसलिंग के लिए पांच को फिर से बुलाया गया है। आप देख सकते हैं सूबे के परिषदीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक के बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती के बचे पदों पर काउंसलिंग और अभिलेखों की जांच की प्रक्रिया जनपद स्तर पर पांच जनवरी को होगी। यानी कि अभी भी जिला वाइज ही कहीं ना कहीं कैंडिडेटों को बुलाया जा रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव हैं प्रताप सिंह बघेल जी हैं, वो अभी जिले वाइज एक और काउंसलिंग करेंगे। लेकिन अगर इस बार जिले वाइज सीटें फिर भी नहीं भरी जा पाई तो निश्चित तौर पर अगली बार जो होगा वो ओपन टू ऑल कर दिया जाएगा। आप किसी भी जिले से हैं, किसी भी जिले में आप आवेदन कर, करेंगे, काउंसलिंग कर पाएंगे। लेकिन फिलहाल अभी एक बार और जिले वाइज ही कहीं ना कहीं जो काउंसलिंग है वो की, की कराने के लिए जो आदेश है वो जारी कर दिया गया है। आप वेबसाइट पूरी तरीके से देख सकते हैं। काउंसलिंग की समय सारणी बृहस्पतिवार से यानी कि आज से ही उपलब्ध रहेगी और पांच जनवरी से फिर से एक बार जो काउंसलिंग है बारह हजार चार सौ साठ में जो रिक्त पद अभी भी अवशेष हैं उसको लेकर के की जा रही है। लेकिन मैं आपको बता दूं बारह हजार चार सौ साठ में चूंकि शून्य जनपद के जो कैंडिडेट थे उनका सिलेक्शन उनहत्तर हजार या अड़सठ हजार पांच सौ में कई जगह उनका हो चुका है और निश्चित तौर पर इसीलिए पद अभी भी रिक्त हैं। आपने देखा था सीतापुर में आठ सौ के सापेक्ष दो सौ अभ्यर्थियों ने ही काउंसलिंग करवाई। इस तरीके से विभिन्न जिलों की रिपोर्टें आई हैं, बहुत पद अभी भी रिक्त हैं। अभी भी जनपद वाइज जो काउंसलिंग कराई जा रही है निश्चित तौर पर इससे सीटें नहीं भर पाएंगी। और एक बार पुनः जब दूसरी ये काउंसलिंग के समाप्त के बाद ओपन टू ऑल सरकार को करना होगा कि कोई भी अभ्यर्थी किसी, किसी भी जनपद का होकर किसी अदर जनपद में पूरी तरीके से काउंसलिंग के लिए पार्टिसिपेट कर पाएगा, तभी ये सीटें भर पाएंगी, क्योंकि साढ़े छह हजार सीटें खाली हैं, आप जानते हैं बारह हजार चार सौ साठ में। और पिछले पांच साल पुरानी ये भर्ती का मामला है, कोर्ट कचहरी में घूम रहा था, तो बीच के जो कैंडिडेट थे वो किसी दूसरी जॉब में कहीं ना कहीं सिलेक्ट हो गए। शिक्षा विभाग में अड़सठ हजार पांच सौ आई, उनहत्तर हजार आई, अदर जो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं वैकेंसियों में सिलेक्ट हो गए, तो इसीलिए जो सीटें हैं वो एक वैक नॉट जा रही हैं। निश्चित तौर पर एक बार फिर से जिले के अंदर ही काउंसलिंग कराने का आदेश प्रताप सिंह बघेल जी की तरफ से जारी किया गया है, लेकिन आगे आने वाले दिनों में इस काउंसलिंग प्रक्रिया को ओपन टू ऑल करना ही पड़ेगा। पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट कीजिएगा। बारह हजार चार सौ साठ को लेकर के आपकी क्या राय है, क्या ओपन टू ऑल होगा या नहीं, आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।